GB WhatsApp बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं इस ऐप को, लेकिन जितने भी लोग इस ऐप को यूज़ करते हैं उन सभी लोगों के मन में एक सवाल ज़रूर रहता है कि ये सारे फीचर्स ओरिजिनल व्हाट्सअप में क्यों नहीं आ सकते? क्या जो मेटा इतनी बड़ी कंपनी है हज़ारों करोड़ों की, वो ये छोटे मोटे फीचर्स भी नहीं दे सकती ओरिजिनल व्हाट्सअप में जो चार पांच डेवलपर्स ने मिलकर GB WhatsApp में दे दिए? यही बताने वाला हूँ आज की इस वीडियो में कि जो फीचर्स GB WhatsApp में है वो ओरिजिनल व्हाट्सअप में क्यों नहीं दिए जाते, इसके पर्टिकुलर रीजंस है। देखते रहिए वीडियो को, लेकिन सबसे पहले अपने चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और अगर अपना वीडियो पसंद है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। अब GB WhatsApp क्या है इनकेस अगर आपको नहीं पता हो तो GB WhatsApp original WhatsApp का एक मॉडिफाइड वर्जन है जिसके अंदर आपको काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फीचर्स मिलते हैं जो कि आपको ओरिजिनल व्हाट्सअप के अंदर नहीं मिलते हैं। और अगर आपको GB WhatsApp download करना है, बहुत ही आसान है, आपको गूगल पर जाना है, वहाँ पर लिखना है कि GB WhatsApp download link, आपको बहुत सारी लिंक्स नीचे मिल जाएंगी। कोई सी भी लिंक पर जाकर आप आसानी से GB WhatsApp को डाउनलोड कर सकते हैं, सेकेंडों का काम है। लेकिन जितनी भी वेबसाइट्स पर आप जाएंगे उन सभी पर आपको कहीं ना कहीं छोटा सा ये ज़रूर लिखा हुआ दिखाई देगा कि GB WhatsApp को किसने बनाया है, कौन इसको चलाता है, कौन इसको मेंटेन करता है, किसके पास ये सारा डेटा जाता है, ये नहीं पता है। ये GB WhatsApp का कंट्रोल किसके पास है ये किसी को नहीं पता है। जस्ट वो वेबसाइट वाले तो व्हाट्सअप को बेचने का काम कर रहे हैं, बाकी आगे व्हाट्सअप आ कहाँ से रहा है ये किसी को नहीं पता है। बेसिकली वो वेबसाइट वाले इतना कहना चाहते हैं कि अगर आपका कोई डाटा लीक हो जाता है, कोई डाटा आपका लॉस हो जाता है, तब इसमें आप किसी का भी जाकर गला नहीं पकड़ सकते कि तुमने मेरा डाटा लीक किया, क्योंकि किसी को नहीं पता है कि वो ऐप कौन चला रहा है और किसने डाटा लीक किया है। और आजकल तो GB WhatsApp वाले भैया को पैसों का लालच भी आ गया है, क्योंकि वो GB WhatsApp में एड्स लाने लगे। अगर आपको किसी से चैट करनी है तब पहले आपको ऐड देखना पड़ेगा, ये पहले नहीं आते थे, आज के टाइम में GB WhatsApp में ऐड भी आने लगे। पैसों का मामला है बाबू भैया। अब आते हैं उन फीचर्स पर जो आपको GB WhatsApp में मिलते हैं और ओरिजिनल व्हाट्सअप में नहीं मिलते हैं। और इनमें से सबसे पहला और सबसे पॉपुलर फीचर है लोकेशन वाला। आप GB WhatsApp में जाइए, वहाँ पर किसी की भी चैट खोलिए और आपको एक लिंक मिलेगा, वो लिंक आप अगले बंदे को सेंड कीजिए। जैसे ही अगला बंदा उस लिंक के ऊपर टैप करेगा, क्रोम खुलेगा। अब अगले बंदे को तो वो पेज ब्लैंक दिखाई देगा, लेकिन जैसे ही वो टैप करेगा आपके पास उस अगले बंदे की लोकेशन आ जाएगी। ये है बहुत ही पॉपुलर फीचर और बहुत ही घातक फीचर। सीधा सीधा ये फ्रॉड वाला काम हो गया। अगर आपको किसी की लोकेशन चाहिए तब आप अगले बंदे से पूछ सकते हैं कि भाई आप कहाँ पर हो, बहन आप कहाँ पर हो, लेकिन ऐसे लिंक से भेजकर चुपके से उसकी लोकेशन लेना सरासर गलत है। और अगर ये फीचर ओरिजिनल व्हाट्सएप में आ जाए तो ज़रूर व्हाट्सएप के ऊपर कोई ना कोई पक्का केस होगा धोखाधड़ी का, और बिल्कुल भी जो संतुलन है वो बिगड़ जाएगा। अब दूसरा GB WhatsApp का बहुत ही पॉपुलर फीचर कि आप आपने किसी को मैसेज भेजा, आप उस मैसेज को काफ़ी लंबे टाइम बाद भी डिलीट कर पाएंगे। अब ओरिजिनल व्हाट्सएप में क्या होता है, आपने किसी को कोई मैसेज सेंड किया, आपके पास सात मिनट का टाइम होता है, सात मिनट के अंदर अंदर उस मैसेज को डिलीट कर दीजिए, डिलीट फॉर ऑल कर दीजिए। सात मिनट के बाद में आप उस मैसेज को डिलीट नहीं कर पाएंगे। और, और ओरिजिनल व्हाट्सएप के अंदर डिलीट करने वाला फीचर क्यों है?
इसका बस इतना सा मतलब है कि बाय चांस आपने चैट में लिखते टाइम कोई गलती कर दी है या फिर गलती से और कुछ लिख दिया है, जैसे कि थोड़े मिसकंसेप्शन हो सकते हैं, गलत फहमी हो सकती है, तो उस सिचुएशन में आप सात मिनट में बंदा समझ जाएगा कि उसने कुछ गलत लिखा है या सही लिखा है, तो वो सात मिनट में उसको डिलीट कर सकता है। लेकिन अगर ये टाइम सात मिनट से हटाकर अनलिमिटेड कर दिया जाए तो आपने किसी को कुछ भी लिखा, कुछ भी गलत सलत जानबूझकर लिख दिया, और बाद में अगर कोई चर्चा हुई जो भी आपने लिखा उसके ऊपर आपने डिलीट कर दिया, किसी को नहीं पता कि आपने क्या लिखा। और व्हाट्सएप की तो चैट्स भी इनक्रिप्टेड रहती हैं, कोई आगे सिस्टम में जाकर भी चेक नहीं कर सकता क्या लिखा था क्या नहीं लिखा था, क्या सही है क्या गलत है। तो इसीलिए सात मिनट का टाइम है। तीसरा फीचर काफ़ी फनी है, जैसे ही आपके पास व्हाट्सएप पर कोई कॉल आए आप अपनी आवाज़ को चेंज कर सकते हैं। फीमेल की आवाज़ बना सकते हैं, फीमेल है तो मेल की आवाज़ बना सकते हैं, बच्चे की आवाज़ बना सकते हैं, रोबोट की आवाज़ बना सकते हैं। अब ये फीचर मजाक के तौर पर बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन कई जगह पर व्हाट्सएप को एज ए प्रोफेशनल मीडियम भी यूज़ किया जाता है, चैट्स इधर उधर भेजने के लिए, कोई मैसेज इधर उधर भेजने के लिए। उस जगह पर ऐसे वॉइस चेंजिंग वाले इफेक्ट दिखाना बड़ा फनी लगता है और बिल्कुल भी प्रोफेशनल नहीं लगता है। वैसे इससे कुछ गड़बड़ नहीं हो सकती है, हालांकि गड़बड़ भी हो सकती है, आप किसी को भी फ़ोन करके कुछ भी कह सकते हो, आपकी आवाज़ भी पहचानने में नहीं आएगी, और अगर सिम किसी और के नाम पर, व्हाट्सअप किसी और के नाम पर है तो सारा इल्ज़ाम उस बंदे के ऊपर चला जाएगा। तो हाँ, ये एक नुकसान भी है और थोड़ा अनप्रोफेशनल भी ये चीज़ लगती है। हालांकि मजाक के तौर पर की जाए तो इसकी कोई भी डिसएडवांटेज नहीं है। और वैसे वॉइस चेंजिंग वाले इफेक्ट्स के लिए आप ज़रूरी नहीं कि GB WhatsApp को डाउनलोड कीजिए, और भी बहुत सारे प्ले स्टोर पर ही आपको ऐप मिल जाएंगे जिनसे आप अपनी कॉल पर वॉइस चेंज कर सकते हो। अगले फीचर आते हैं दोस्तों थीम्स वाले। व्हाट्सअप के अंदर, GB WhatsApp के अंदर आप थीम्स सेलेक्ट कर सकते हैं, अपने हिसाब से कोई भी कलर का थीम चूज़ कर सकते हैं, कोई भी फोटो लगा सकते हैं। और I think ये फीचर ओरिजिनल व्हाट्सअप के अंदर आ सकता है, क्योंकि एक ये ग्रीन ग्रीन कलर देखकर थोड़ा सा माइंड बोरिंग हो जाता है। अगर कुछ थीम वाला मिल जाए ऑप्शन तो थोड़ा बहुत ऐसे लोग अपने हिसाब से उसको एडजस्ट कर सकते हैं, थोड़ा बहुत क्रिएटिव हो सकते हैं। और क्यों नहीं दिया ये ओरिजिनल व्हाट्सअप के अंदर, क्योंकि जो ये ग्रीन कलर है ये व्हाट्सअप का थीम कलर है। जितनी भी कंपनीज होती हैं, जितनी भी ब्रांड्स होते हैं, उन सभी का एक थीम कलर होता है। वैसे ही ये ग्रीन कलर जो है व्हाट्सअप का थीम कलर है और व्हाट्सअप वाले नहीं चाहते कि आप उसका थीम कलर चेंज करें। ऐसे तो फीचर्स का कोई एंड नहीं है GB WhatsApp के अंदर, और नए फीचर्स ऐड कर दिए जाते हैं। लेकिन लास्ट फीचर की बात करें जो कि है ओरिजिनल व्हाट्सअप में आपको चैट को खोलना पड़ता है, वो ऑनलाइन है ऑफलाइन है, लास्ट सीन कब था, ये सब देखने के लिए। लेकिन GB WhatsApp में आपको जो प्रोफाइल है उसको खोले बिना ही आप चेक कर सकते हैं। उसकी बेसिकली सारी चैट्स हैं, यहाँ पर सभी की फोटो के आगे ना जाएगा कि लास्ट एक्टिव कब था, ऑनलाइन है ऑफलाइन है, सब कुछ। आपको चैट्स खोलने की ज़रूरत नहीं है, या फिर अगले बंदे ने कोई मैसेज भेज रखा है तो आप उसको सीन करे बिना ही देख सकते हैं कि अगला बंदा जो है ऑनलाइन है या फिर ऑफलाइन है। अब ये फीचर भी I think WhatsApp के अंदर होना चाहिए था, लेकिन नहीं है। लास्ट में बस इतना ही कहना चाहूँगा, अगर आपको अपनी प्राइवेसी प्यारी है, आपको अपनी फ़ोटोज़ प्यारी हैं जो आपकी गैलरी में है, तो GB WhatsApp जैसे ऐप्स बिल्कुल भी डाउनलोड मत कीजिएगा। ये GB WhatsApp तो बहुत खतरनाक ऐप है। अगर आप नहीं चाहते कि आपकी फ़ोटोज़ हैं वो डार्क वेब के ऊपर बिकती हुई आपको दिखाई दे, तब कभी भी GB WhatsApp जैसे ऐप्स को या फिर इन किन्हीं मॉडिफाइड ऐप्स को गूगल से डाउनलोड करके किसी क्रैक्ड ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल मत कीजिएगा। बाकी दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशनल लगा, ज़रूर वीडियो को लाइक करना, अपने चैनल पर है ज़रूर सब्सक्राइब करना और अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर देना। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।